ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। 19 वर्ष के बाद 4 जुलाई से 31 अगस्त तक श्रावण मास रहेंगे। दो श्रावण है और आठ सोमवार है। आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं? आप रोग मुक्त हो जाएँ, मानसिक और शारीरिक रूप से आपको कोई कष्ट ना मिले, परिवार सहित सुख शांति और समृद्धि के साथ जीवन जिए। आप जो भी कर्म करते हैं उसमें आपको विजय मिले, सिद्धि प्राप्त हो, घर में धन और अन्न की कमी न रहे। इसके लिए विशेष रूप से आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों ने शिव रक्षा कवच का निर्माण किया है। इसे आप भी प्राप्त कर सकते हैं। प्राप्त करने के लिए अपना नाम, माता पिता का नाम, अपना गोत्र हमें भेज दीजिए। हम आपके नाम से इसे सिद्ध करके आपको भेज देंगे। जब प्राप्त हो तभी इसे धारण कर लीजिए। आपकी सुरक्षा होगी और आपके अपनों की भी सुरक्षा होगी। एक समय की बात है, एक गुरु और एक शिष्य दोनों खिलौने बनाते थे और खिलौने बेचकर जो धन मिलता था उससे वो अपनी जिंदगी चला रहे थे। गुरु के मार्गदर्शन में अब शिष्य बेहतर खिलौने बनाने लगा और जो खिलौने बेचता था उससे उसे और ज्यादा पैसे मिलते थे गुरु से। गुरु के खिलौने औसत मूल्य पर बिकते थे, लेकिन हमेशा गुरु अपने शिष्य से कहते थे कि तुम्हारे काम में सफाई नहीं है, इसमें और बेहतरी की जरूरत है। रोज रोज ये ताने सुनकर एक दिन शिष्य परेशान हुआ और उसने गुरु से कहा कि गुरुजी, मेरे खिलौने आपसे ज्यादा बिकते हैं, मेरे पास पैसा भी आपसे ज्यादा आता है, शायद आपको जलन हो चुकी है, इस वजह से आप मुझे रोजाना ये बात कहते हैं। लेकिन अब गुरुजी क्या कहते हैं कि समझ गए कि शिष्य के मन में अब घमंड आ चुका है। उन्होंने शिष्य से धीमी आवाज में कहा कि बेटा, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तब मेरे खिलौने भी मेरे गुरु के खिलौने से ज्यादा बिका करते थे और पैसा भी अच्छा मिलता था। एक दिन मैंने भी तुम्हारी तरह मेरे गुरु से यही बात कही थी। उस दिन के बाद गुरु ने मुझे सलाह देना बंद कर दिया और मेरी कला में जो निखार आना चाहिए था वो नहीं आया, बल्कि घमंड के बारे मैं अपना काम वैसे ही करता रहा। और एक दिन धीरे धीरे आज जैसे मेरे खिलौने कम बिक रहे हैं वैसे तुम्हारे साथ कहीं ऐसा न हो, इसलिए मैं तुम्हें ये बात कर रहा हूं। अब शिष्य को ये बात समझ आ गई, उसे गुरु से क्षमा मांगी और अपनी कला को निखारने में लग गया। क्या सीख मिलती है? अगर किसी काम में परफेक्ट होना चाहते हैं तो गुरु की सलाह का पालन हमेशा करें। ऐसा ही हम घर में देखते हैं कि हमारे माँ और पिताजी जब हमें सलाह देते हैं तो हम क्या कहते हैं, अब मैं छोटा नहीं रह गया हूं, मुझे क्या सिखाएंगे आप, मुझे सब कुछ आता है। यही शब्द पतन का कारण बनते हैं। इसलिए आपके अपने जो बड़े हैं, जो गुरु है, वो जो सलाह देते हैं उसे मानने में ही भलाई है। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 3 जुलाई सोमवार आज का राशिफल।
प्रिय साथियों, आज गुरु पूर्णिमा है और गुरु पूर्णिमा पर आप दीक्षा भी प्राप्त कर सकते हैं और साथ में मैं राशि के अनुसार ऐसे उपाय बताऊँगा जिससे आपको भी अपने गुरु से कहीं ना कहीं ज्ञान मिल सके, आपका जीवन श्रेष्ठ हो सके। क्योंकि गुरु कीजिए दस पांचा, जब तक मिले न साचा, शीस कटाए गुरु मिले तो भी सस्ता जान। प्रिय साथियों, मैं अपने यूएस और यूके यात्रा को कंप्लीट करके अब भारत आ चुका हूँ। आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो फ़िलहाल 8 और 28 जुलाई को मैं मुंबई रहूँगा, 9 जुलाई नागपुर, 15 जुलाई गुड़गांव गुरुग्राम, 16 जुलाई देहरादून, 22 जुलाई दिल्ली, 23 जुलाई को कोलकाता, 29 जुलाई सूरत बड़ौदा और 30 जुलाई को अहमदाबाद रहूँगा। आप चाहें तो यहाँ पर पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आज के राशिफल में आइए सबसे पहले गुरु मंत्र में बात करते हैं कि गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु का आशीर्वाद पाने के लिए क्या करना चाहिए। गुरु पूर्णिमा के दिन सबसे पहले अपने गुरु को नमन करें, अपने माँ बाबूजी का आशीर्वाद लीजिए, विष्णु भगवान को पीले पुष्प अर्पित करें, बेसन के लड्डू का भोग लगाएँ, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें या उसे सुन लीजिए और ब्राह्मण देवता को भोजन करवाएँ और पीले वस्त्र, पीले अनाज और पीली मिठाई उन्हें जरूर भेंट करें। उसके बाद जरूरतमंद बच्चों को स्टडी मटेरियल दान करने से, भेंट करने से आपका कल्याण होगा। आज अगर आपका जन्मदिन, मैरिज एनिवर्सरी या फिर कोई स्पेशल डे है तो आज अपने गुरु को याद करते हुए भगवान भोलेनाथ को गंगा जल से अभिषेक करवाइए और ओम नमः शिवाय का कम से कम 11 मिनट तक जाप करें। अपने वजन के बराबर अलग अलग प्रकार के धान गरीब लोगों में बांट दीजिए, आपका कल्याण होगा। चंद सेकंड लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज शाम को पांच बजकर आठ मिनट तक पूर्णिमा और बाद में प्रतिपदा तिथि रहेगी। आज ही सुबह ग्यारह बजकर एक मिनट तक मूला नक्षत्र और फिर पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी, आनंद आदि, सुनफा और बुधादित्यों के साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन आज एक नया ब्रह्म योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग का लाभ मिलेगा। आज चंद्रमा पूरे दिन धनु राशि में रहेंगे और आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो दो बार मिलेंगे। सुबह सवा दस से सवा ग्यारह शुभ का चौकड़िया है। दोपहर को चार से छह भी लाभ और अमृत का चौकड़िया है। सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाए तो बेहतर है। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। आज कुछ नया काम करके, ज्ञान अर्जित करके, कुछ रिस्क लेकर या परिवर्तन करके आज आपका ज्ञान भी बढ़ेगा और लाभ भी बढ़ेगा। बिजनेस में आपके ज्यादातर काम पूरे हो सकते हैं और आपको उसका लाभ भी मिलेगा, लेकिन पैसों की स्थिति में सुधार लाने के लिए और मेहनत करनी पड़ेगी। बिजनेस पर्सन को लेन देन में सतर्कता रखनी चाहिए। हर काम को देख रेख में करेंगे तो कहीं गलती से आप फंसेंगे नहीं। बुध आदित्य और ब्रह्म योग के बनने से वर्क प्लेस पर दोस्तों के साथ किसी नए कार्यक्रम का हिस्सा बनेंगे। एम्प्लॉयज को कोई बड़ा फैसला लेने में आज मदद करेंगे उनके बॉस। नए अपॉर्चुनिटीज और मौके मिलेंगे। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में रिलेशनशिप बेटर होगी और अनुभवी लोगों की सलाह आपके काम आएगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, दिमाग में बहुत सारे उधेड़ बुन रहेगी। धीरज, धैर्य और संयम से काम लीजिए। सेहत के मामले में सावधान रहें, स्टोमक रिलेटेड कोई तकलीफ हो सकती है। गुरु पूर्णिमा पर गुरु यंत्र स्थापित करें। अपने गुरु को याद करते हुए गुलाब के पुष्प, पीली मिठाई अर्पित करें। गुड़, गेहूँ, तांबे के बर्तन, लाल रंग के कपड़े जरूरतमंद को डोनेट करिए। वृषभ राशि, आज यात्रा में सावधानी रखिए, वैल्यूएबल चीजें और डॉक्यूमेंट खो सकते हैं, कोई आपको तकलीफ दे सकता है। जल्दीबाजी आज बिल्कुल नहीं करें, समझदारी से काम करेंगे तो आज का दिन बेस्ट होगा। बिजनेस में कोई काम शुरू करने के लिए जरूरी जो चीजें हैं उन्हें जुटा लीजिए। कॉन्फिडेंस की कमी थोड़ी रहेगी, लेकिन लगातार प्रयास से वो भी दूर हो जाएगी। धन लाभ के नई अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। शेयर बाजार, वायदा बाजार में आज आपको इन्वेस्टमेंट करने से पहले शक बहुत होगा, तो शक ज्यादा हो तो इन्वेस्टमेंट नहीं करें। वर्क प्लेस पर आगे बढ़कर लोगों से बातचीत करने में संकोच न करें। एम्प्लॉयज कोई भी फैसला कल्पना में आकर न लें, नुकसान हो सकता है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में रिलेशनशिप बेटर रहेंगी, शब्दों पर कंट्रोल रखना जरूरी है। महिलाओं को घरेलू बजट पर पैनी निगाह रखनी पड़ेगी क्योंकि बजट बिगड़ रहा है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपका रुझान लगातार अपने काम की तरफ होना चाहिए। जो लोग बहुत ट्रैवल करते हैं उनको गर्मी से आज परेशानी हो सकती है। आज गुरु पूर्णिमा के अवसर पर अपने गुरु को याद करते हुए विष्णु भगवान को सुगंधित पुष्प अर्पित करें, खीर का भोग लगाएँ, साधु और ब्राह्मण को भोजन करवाएँ, पीपल के वृक्ष की पूजा करें और चांदी, दूध, चावल, दाल का दान करें। मिथुन राशि, आज love partner, life partner, business partner के साथ विस्तार से चर्चा हो सकती है भविष्य को लेकर। बुधादित्य और ब्रह्म योग के बनने से बिजनेस से संबंधित अच्छे ग्राहक मिलने की संभावना है। नए ऑर्डर और टेंडर पर काम करिए, नए सिरे से इनकम हो सकती है। बिजनेस को लेकर बिजनेस पर्सन को आज सतर्क भी रहना पड़ेगा, क्योंकि कुछ मामलों में लीगल अवेयरनेस न रखने से और आफ्टर सेल सर्विस बेटर न करने से आपके लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज अपने हुनर को दिखाने का मौका मिलेगा। प्रोजेक्ट, टास्क, एजेंडा को कैसे कंप्लीट करना है, हर काम को तय समय से पहले करने की कोशिश करिए। माँ बाबूजी को संतान से सुख मिलेगा और संतान को चाहिए कि अपने माता पिता से दिल खोलकर बात करें और संसार जो संस्कार आपको मिले हैं उसका पालन करना चाहिए। बदलते मौसम के अनुसार आपके दिनचर्या में थोड़ा परिवर्तन हो सकता है और सर्दी जुकाम परेशान कर सकते हैं। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु का स्मरण करते हुए घर के मंदिर में सफेद पुष्प अर्पित करते हुए मीठी वस्तुओं का भोग लगाएँ। गौशाला में हरे चारे का व्यवस्था कर दीजिए। हरे मूंग डोनेट करिए, गरीब लोगों को पुण्य होगा। कर्क राशि, खर्च और कर्ज में कमी कैसे लाई जाए, इससे छुटकारा पाने के लिए आज आपको कोई नुस्खा मिल जाएगा। वर्क प्लेस पर दिन की शुरुआत में काम की लिस्ट बनाकर काम करोगे तो जल्दी फ्री हो जाएँगे। ऐसा करने से बेहतर मैनेजमेंट होगा। बिजनेस पर्सन अपने धीरज, धैर्य और संयम पर संयम से काम करेंगे तो आत्मविश्वास में कमी नहीं आएगी और जिससे आपके काम भी समय पर हो पाएँगे। बुधादित्य और ब्रह्म योग के बनने से इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज मिलेंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, तैयारी शानदार करिए, रिजल्ट भी शानदार आएँगे। मां की सेहत में आज आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। छोटी छोटी जो बातें हैं उससे नजरअंदाज करोगे तो अपनों के साथ रिलेशन और बेहतर होंगे। स्पिरिचुअलिटी अच्छी रहेगी और क्रोध, आवेश और उससे निकले हुए बुरे शब्द किसी को हर्ट कर सकते हैं।
गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को स्मरण करते हुए भगवान शिव जी को पीले पुष्प अर्पित करते हुए फल का भोग लगाएँ। पीले रंग के पुष्पों के पौधे आप जरूरतमंद लोगों को बांटिए या लोगों को डोनेट कर दीजिए। चावल और अनाज का दान करिए, कल्याण होगा। सिंह राशि, संतान सुख और संतान से सुख मिलेगा। अपनों के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा। Food and beverages, hotel, restaurant, manufacturing से जुड़े हुए लोगों को नई प्लानिंग करनी पड़ेगी, नई टेक्नोलॉजी, नए लोगों को लाना पड़ेगा। लेकिन पुराने लोगों के साथ अलर्ट रहिए, उनकी लेट लतीफ और आलस्य आपके काम की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को खराब कर सकते हैं। अटके लटके भटके काम जो सरकारी बैंक में जुड़े हुए हैं वो आगे बढ़ेंगे, कहीं से पैसा आकर खर्चे भी पूरे होंगे। वर्क प्लेस पर सबऑर्डिनेट और बॉस के साथ भूल कर भी कोई ऐसी बात न करें जिस पर पहले भी लड़ाई झगड़ा हो चुका है। आपका मन इससे अशांत होगा और दिन भी आप खराब कर बैठेंगे। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ प्यार, इश्क और मोहब्बत और भविष्य की प्लानिंग हो सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आलस्य, लेट लतीफी और ओवर कॉन्फिडेंस परेशान करेंगे। थायराइड की या गले की जिनको तकलीफ है उनके लिए दिन अच्छा नहीं है। आज गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए साधु और ब्राह्मण को नारंगी वस्त्र अर्पित करें, भोजन करवाकर आशीर्वाद लें। पंच धातु से बनी हुई सामग्री, गेहूँ, तांबे के बर्तन, गुड़ का दान करना श्रेष्ठ रहेगा। आइए बात करते हैं कन्या राशि की। घर की मरम्मत, रेनोवेशन, नया वाहन खरीदना या वाहन की मरम्मत करवाना, ये सब कुछ आज संभव है। वर्क प्लेस पर काम को ध्यानपूर्वक करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा, जिससे आप अपने फैशन, पैशन, हॉबीज को पूरा कर सकते हैं। हर काम को रीचेक जरूर करिए। बिजनेस पर्सन बिजनेस से रिलेटेड मामलों में सोच समझकर ही आगे बढ़ें, जिससे उन्हें आगे चलकर किसी भी तरह की तकलीफ का सामना न करना पड़े। न्यू जनरेशन को मानसिक और शारीरिक रूप से एक्टिव रहना होगा, जिसके कारण वो काम को नए तरीके से पूरा कर पाएँगे और सफल भी होंगे। छोटे हो या बड़े, भाई हो या बहन, उनकी उन्नति का आप साथ दीजिए, उनको सपोर्ट करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। रूटीन को थोड़ा चेक करिए, थोड़ा सा उसे परिवर्तित करिए, आपका दिन श्रेष्ठ होगा। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए भगवान गणेश जी को सफेद पुष्प अर्पित करें और गुड़ का भोग लगाएँ। साबुत मूंग मंदिर में दान करें, स्टडी मटेरियल का दान करेंगे तो आपका कल्याण होगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए छह राशि के बाद मैजिकल न्यूमरोलॉजी में बात करते हैं कि अगर आपके डेट, मंथ और ईयर तीनों को टोटल करने के बाद टोटल नौ आती है तो कौन से रोग है जो आपको परेशान कर सकते हैं? एक तो हिस्टीरिया, अपच, रक्त दोष, हाई या लो ब्लड प्रेशर, गठिया, अर्थराइटिस जिसे हम बोलते हैं, स्नायु निर्बलता और आँखों में तकलीफ परेशान कर सकती है। बात करते हैं तुला राशि की। पराक्रम, साहस बढ़ेगा और अपनी डिग्निटी को किसी भी तरीके से गिरने मत दीजिए। वर्क प्लेस पर आपके प्रेम पूर्वक व्यवहार के कारण आपके सीनियर को वर्कर्स आपका साथ देंगे, खुश रहेंगे। सुर, ताल और लय अपनों के साथ अच्छा बनाएँगे तो एक खुशी की खबर आप जनरेट कर लेंगे। बुधादित्य और ब्रह्म योग के बनने से जो लोग कंसल्टेंसी का काम करते हैं, जो ब्रोकरेज का काम करते हैं, लाइजनिंग का काम करते हैं, app developer, web developer, social media से जुड़े हुए लोग हैं, उन लोगों को बेहतर क्लाइंट अब मिल सकते हैं।
मन में प्रसन्नता रहेगी, संतुष्टि का भाव रहेगा, लेकिन न्यू जनरेशन को अपनों की राय को महत्व देना चाहिए। उनके द्वारा बताई गई सलाह का अनुसरण करें। वो जो कहते हैं उसमें आपकी भलाई छुपी हुई है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के उत्तम व्यवहार से आज प्यार, इश्क और मोहब्बत बढ़ेगी, घूमने फिरने का मौका मिलेगा। मौसम अच्छा है, इसलिए एंजॉय करेंगे। आपको यूरिन या पेट और गुप्तांग की तकलीफ़ परेशान कर सकती है। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए भगवान श्री कृष्ण को चंदन अर्पित करिए। पीली मिठाई का भोग लगाएँ, साधु संतों का अपमान नहीं करें और सफ़ेद चीज़ों का आज दान करिए। आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि की। पैसा जोड़ना, पैसे से पैसा कमाना, खर्चे और कर्जे को कंट्रोल करने के नुस्खे आज आपको मिल जाएँगे। बिज़नेस में आप अपना ज्ञान और अपने कॉन्फिडेंस बढ़ाने की कोशिश ज़रूर करिए, जिसमें आप सफल भी होंगे। बिज़नेस के लिए कहीं से ऊर्जा आपको मिल सकती है और कर्जा चुकाने के लिए आपको कोई प्लानिंग ज़रूर करनी चाहिए। और अगर नया कर्जा लेना चाहते हैं तो लोन आपका अप्रूवल हो सकता है। वर्क प्लेस पर आप अच्छा काम कर सकते हैं और फल की चिंता नहीं करें, लगातार कर्म करें। एम्प्लॉयज़ को यह सलाह दी जाती है कि आज क्रिएटिविटी ज़रूर दिखाइएगा। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के रिलेशन में प्यार, इश्क और मोहब्बत बढ़ेगी, डर दूर होगा और प्रेम का इजहार करना तो आज का दिन अच्छा है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स सोच समझ कर फैसला लीजिए और कहीं ना कहीं काउंसलिंग ज़रूर लीजिए, तब जाकर आप सही काम कर पाएँगे। सेहत में थोड़ा सर्दी जुकाम की परेशानी हो सकती है। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए हनुमान जी को लाल पुष्प अर्पित करिए और सुगंधित मिठाई का भोग लगाएँ। गरीब बच्चों को स्टडी मटेरियल ज़रूर गिफ्ट करिए, आपका कल्याण होगा। धनु राशि, आपका विवेक और धीरज, धैर्य, संयम आपको बड़े लाभ की तरफ़ लेके जाएँगे। बिज़नेस में मौज मस्ती, मनोरंजन होना चाहिए, लेकिन सिर्फ़ यही होगा तो बहुत कुछ आज खो देंगे। वर्क प्लेस पर कुछ मामलों को लेकर आप बेचैन रहेंगे। घबराहट, बेचैनी, डर और चिंता आपको परेशान करेगी। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में झूठी तसली मत दीजिएगा, वरना कई पापड़ बेलने पड़ सकते हैं। फैमिली मेंबर्स यदि आपसे नाराज़ है तो उनको मनाइए, क्योंकि वो वक्त वापस नहीं देंगे आपको। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, टॉपिक को कल पर मत टालिए, आज ही पूरा करिए। सेहत के मामले में आज आपके लिए दिन अच्छा है, पर बहुत अच्छा नहीं है। लगातार बैठने से कमर और पैरों में तकलीफ़ हो सकती है। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए भगवान श्री कृष्ण को वस्त्र अर्पित करते हुए पेड़े का भोग लगाएँ। गीता का पाठ करें और गाय की सेवा करिए। मकर राशि। नई टेक्नोलॉजी और कानूनी दावपेच थोड़े आप भी सीख लीजिए ताकि कोई हमें मूर्ख ना बना सके। बिज़नेस पर्सन के लिए दिन शुभ संकेत लेकर आ रहा है। घाटे की भरपाई जल्द होगी। बिज़नेस में किसी काम में जल्दीबाजी करने से हानि हो सकती है। समझदारी से डे को डिज़ाइन करें। वर्क प्लेस पर पूरा दिन कामकाज में ही निकलेगा। एम्प्लॉयज़ आने वाले दिनों में कोई स्पेशल ओकेजन है, उसमें बिज़ी रहेंगे। शुभ और मांगलिक कार्यों की रूपरेखा घर में बन रही है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर, किसी बात को लेकर बहस से बचिए। मामला शांत करिए, मौन रहिए, वरना तकलीफ़ ज़्यादा हो जाएगी। न्यू जनरेशन को फैमिली की ओर से मिली हुई रेस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करने पर फोकस करना चाहिए, टालने पर विश्वास नहीं करना चाहिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने बिहेवियर से आज परेशान होंगे। सेहत को लेकर सावधान ज़रूर रहिए।
गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए शनिदेव के मंदिर में तिल और सरसों का तेल अर्पित करें। किसी भी जरूरतमंद को पीले अनाज, वस्त्र और पीली मिठाई का दान करिए। पीले वस्त्र किसी ब्राह्मण देवता को भी गिफ्ट करिए। कुंभ राशि, छोटी हो या बड़ी, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन, किसी से कहा सुनी आज बढ़ सकती है। बुधादित्य और ब्रह्म योग के बनने से अकाउंट्स रिलेटेड और मैनेजमेंट रिलेटेड काम में आपको ध्यान देना चाहिए। कर्तव्य निष्ठा के साथ काम करिए तो आने वाले दिनों में सैलरी बढ़ सकती है। बिजनेस पर्सन घाटे की भरपाई करने में आज सफल होंगे। धीरज धैर्य से डिसीजन लीजिएगा, परिस्थिति आपके अनुकूल होने वाली है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज लेट लतीफी, आलस्य, सोशल मीडिया, दोस्तों के साथ आप कुछ ऐसा ज्यादा वक्त गुजारेंगे जिससे आप अपने काम को सही ढंग से नहीं कर पाएंगे। यदि आप घर के मुखिया हैं तो सबको टाइम दीजिए और सबके साथ एक स्पेस वाला वातावरण बनाइए। असंतुलन आपके घर में लड़ाई झगड़े बढ़ा सकता है। घी और चिकनाई वाली चीजों का परहेज करिए, वरना आपको हेल्थ की तकलीफ आ सकती है। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए विष्णु भगवान को सफेद पुष्प अर्पित करते हुए खीर का भोग लगाएं और कुष्ठ रोगियों को भोजन का दान करें। साथ ही उन्हें जूते, चप्पल और वस्त्र भी डोनेट करिए। मीन राशि, वर्कोहॉलिज्म, काम करने का नशा आपके भीतर रहेगा, कुछ अलग करने का मन करेगा। बुध आदित्य और ब्रह्म योग के बनने से logistic, tours and travel, transportation, food and beverages, manufacturing से जुड़े हुए लोगों को मुनाफा मिल सकता है। बिजनेस मीटिंग में कुछ लोग आपके विचारों और आपके कामकाज से सहमत हो जाएंगे। करियर में बड़े लोगों से सलाह और सहयोग मिलेगा। आगे बढ़ने के नए मौके आपको मिलेंगे। एम्प्लॉयज के काम में कोई रुकावट डालने की कोशिश करेंगे, आप ऐसे लोगों को दूर करिए, तब जाकर आपको खुशी मिलेगी। आज किसी की मदद करने का मौका मिलेगा, चूकिएगा मत। दाम्पत्य जीवन और रिलेशनशिप में आपको धैर्य और एकाग्रता रखनी पड़ेगी। अगले की भावना को समझेंगे तो संबंध और मधुर होंगे। सोशल प्लेटफॉर्म पर आपको आज वाहवाही मिलेगी। न्यू जनरेशन को ज्ञान मिलने वाला है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स किसी कंपटीशन के लिए अब तैयारी जोर से करना शुरू कर दीजिए। कमर कस के तैयार हो जाए। सेहत के मामले में पुरानी कोई बीमारी वापस परेशान कर सकती है। गुरु पूर्णिमा पर अपने गुरु को याद करते हुए साधु और ब्राह्मण को भोजन करवाएं, कुछ दक्षिणा दें, मंदिर की सेवा करें और गरीब लोगों को श्रद्धा के अनुसार भोजन की व्यवस्था करवाइए, आपका कल्याण होगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करते हैं कि मंगल ग्रह अगर आपकी कुंडली में सेकंड हाउस में विराजमान हो जाए तो वो कड़ी मेहनत के बाद ही सफलता और उसके संकेत देते हैं। कभी कभी धन को बुरी आदतों और गलत संगत के कारण खर्च और व्यर्थ खर्च करते हैं। आपके भीतर चिड़चिड़ापन और ईर्ष्या ज्यादा आती है, आपकी वाणी इससे कड़वी हो जाती है। लेकिन अपने जन्म स्थान से दूर रहकर ऐसे लोगों का भाग्योदय होता है। पिता और बच्चों का स्वभाव गुस्सैल हो सकता है, लेकिन आपको अपने बच्चों से सुख मिलता है। बच्चे ऊर्जावान पैदा होते हैं और आपको ट्रैवल करने का मौका मिलता है। टेक्नोलॉजी और कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग से जुड़े हुए चीजों से लाभ मिलता है। भाई बहनों के साथ शत्रुता बढ़ जाती है। चेक करिए आपकी कुंडली में मंगल देव कहां विराजमान है। और वैसे आप अपने पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ में किसी समस्या से ग्रसित हैं तो मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट से भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी भी हासिल कर सकते हैं।
आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। 19 वर्ष के बाद 4 जुलाई से 31 अगस्त तक श्रावण मास रहेंगे। दो श्रावण है और आठ सोमवार है। आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं? आप रोग मुक्त हो जाएँ, मानसिक और शारीरिक रूप से आपको कोई कष्ट ना मिले, परिवार सहित सुख शांति और समृद्धि के साथ जीवन जिए। आप जो भी कर्म करते हैं उसमें आपको विजय मिले, सिद्धि प्राप्त हो, घर में धन और अन्न की कमी न रहे। इसके लिए विशेष रूप से आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों ने शिव रक्षा कवच का निर्माण किया है। इसे आप भी प्राप्त कर सकते हैं। प्राप्त करने के लिए अपना नाम, माता पिता का नाम, अपना गोत्र हमें भेज दीजिए। हम आपके नाम से इसे सिद्ध करके आपको भेज देंगे। जब प्राप्त हो तब इसे धारण कर लीजिए। आपकी सुरक्षा होगी और आपके अपनों की भी सुरक्षा होगी।